हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का FUTURE FIRST CLASSES के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। आज का जो सेशन है इसमें हम चर्चा करेंगे कि VMU के जो न्यू एडमिशन है वो स्टार्ट हो चुके हैं। सेशन आपका जो है जुलाई 2022 का जो सेशन है उसके लिए न्यू एडमिशन जो है, फ्रेश एडमिशन जो है वो स्टार्ट हो चुके हैं। प्रमोटिव फॉर्म क्या है, किनको फिल करना होता है, एक्स वाई जेड जो है, इन बातों पे हम चर्चा करेंगे। एंड सबसे इम्पोर्टेंट VMU से संबंधित जो स्टडी मटेरियल जो है, जो लेटेस्ट जो अपडेट जो है, ऑफिशियल जो अपडेट जो होती हैं, जैसे आपका एग्जाम का जो नोटिफिकेशन जो है, exam date, admit card, result से संबंधित जो अपडेट जो होते हैं उसके लिए FUTURE FIRST CLASSES को यूट्यूब एंड Telegram Channel पे ज़रूर ज्वाइन कर लेना, जहां पर आपको सभी प्रकार के लेटेस्ट अपडेट और स्टडी मटेरियल आपको मिल जाते हैं। Telegram Channel पे जैसे ही आप FUTURE FIRST CLASSES search करेंगे तो FUTURE FIRST CLASSES का Telegram Channel आपको मिल जाएगा। आज का जो सेशन है वो शुरू करते हैं। तो VMU में जो न्यू एडमिशन है, एडमिशन सेशन जुलाई 2022, उसके लिए फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। टेलीग्राम पे आपको ऑलरेडी अपडेट मिल गया होगा। तो जिन्होंने इससे पहले एडमिशन नहीं लिया है किसी प्रोग्राम में, तो फर्स्ट टाइम और या फिर कहें कि फ्रेश एडमिशन आप लेना चाहते हैं तो उसके लिए जो लास्ट डेट है वो 17 अगस्त 2022 लास्ट डेट है। एंड इससे पहले आप प्रवेश ले चुके हैं, पिछले वर्ष यदि आपने प्रवेश लिया था तो आपको प्रमोटिव फॉर्म फिल करना होता है, उसकी जो लास्ट डेट है वो भी 17 अगस्त 2022 है। तो लास्ट डेट का इंतज़ार किए बिना जो है आपको फॉर्म फिल कर लेना चाहिए। लास्ट टाइम में साइट जो है सर्वर थोड़ा डाउन हो जाता है, साइट थोड़ा बिजी भी हो जाता है, तो समय रहते आपको जो है अपना जो फॉर्म जो है उसको फिल करना है। अब हम चर्चा करते हैं कि ये जो प्रमोटिव फॉर्म जो है ये किनको भरना होता है और ये क्या होता है प्रमोटिव फॉर्म। तो VMU में जो है प्रमोटिव फॉर्म क्या है, देखिए हम चर्चा कर रहे हैं प्रमोटिव फॉर्म की VMU के संदर्भ में। तो VMU की जो डेफिनेशन जो है, VMU में जो प्रमोटिव फॉर्म है उसको मीनिंग जो है उसको हम एक उदाहरण के द्वारा समझ सकते हैं। जैसे जिन विद्यार्थियों ने जुलाई 2021 में प्रवेश लिया था या ऐसे छात्र जिन्होंने एक वर्ष पहले प्रवेश लिया था, एक वर्ष पहले प्रवेश लिया था, इसका मतलब क्या है कि उन, उनका जो एडमिशन सेशन है वो जुलाई 2021 का सेशन है या फिर इससे पहले का सेशन है, जुलाई 2021 का सेशन है या फिर इससे पहले का सेशन है, और उन्होंने अपना जो शैक्षणिक सत्र जो है उसमें आगे का जो शैक्षणिक सत्र है, जैसे आपने प्रीवियस ईयर में आपने सपोज करो जनवरी 2021 में प्रीवियस ईयर में आपने एडमिशन लिया था, तो आपका एक वर्ष पूरा हो गया। आपको प्रमोटिव फॉर्म कब भरना था? जनवरी 2022 के जो फॉर्म स्टार्ट हुए उसमें आपको प्रमोटिव फॉर्म भरना था। प्रमोटिव फॉर्म क्या है? नेक्स्ट ईयर के लिए फॉर्म भरा जाता है। यदि आपने जनवरी 2022 में फॉर्म नहीं भरा तो जनवरी 2021 वाले भी अब जुलाई 2022 जो है इसमें प्रमोटिव फॉर्म भर सकते हैं और अपना नेक्स्ट ईयर में जो है एडमिशन सुनिश्चित कर सकते हैं। तो परीक्षा जिनकी हो गई है या परीक्षा नहीं हुई है वो परीक्षा का इंतज़ार किए बिना या फिर परीक्षा हो गई है तो ऐसे छात्र अगले शैक्षणिक सत्र में अपनी जो है फ़ीस सबमिट करेंगे। इसको ही अपन क्या बोलते हैं, प्रमोटिव फॉर्म बोलते हैं। ओके, लेकिन इसका अर्थ ये नहीं होता है कि आपको बिना परीक्षा के अगली कक्षा में प्रोन्नत किए गए हो। इससे क्या है कि आपका एडमिशन जो है अगली क्लास में क्या हो जाता है, सुनिश्चित हो जाता है। काफ़ी जो स्टूडेंट हैं कि सोचते हैं कि प्रमोटिव फॉर्म जो है उनको प्रमोट किया जा रहा है, ऐसा नहीं है। VMU में जो है जब पहले कोरोना जैसी सिचुएशंस नहीं थी तब भी भरे जाते थे और आज भी भरे जाते हैं। तो प्रमोटिव फॉर्म के जो डेफिनेशन जो है VMU के टर्म डेफिनेशंस में जो है अलग प्रकार से हैं, तो आप इसको समझ गए होंगे। अब हम चर्चा करते हैं कि आपका सेशन जुलाई 2021 का है और आपकी परीक्षा नहीं हुई है और आप प्रमोटिव फॉर्म भरें या नहीं भरें तो आपको क्या फ़ायदा होगा, क्या नुकसान होगा। ठीक है, सबसे पहले हम चर्चा करते हैं आप प्रमोटिव फॉर्म को क्या करते हैं, फिल नहीं करते हैं। देखिए, फिल नहीं करेंगे, आप परीक्षा का इंतज़ार कर रहे होंगे कि परीक्षा नहीं हुई है। अब यदि फाइनल ईयर की फ़ीस सबमिट कर दिया तो उसके बाद जो फीस जो सबमिट किया है उसका क्या होगा। देखिए, आपने जुलाई 2021 में अब एडमिशन लिया, लास्ट ईयर आपने जुलाई 2021 सेशन में आपने एडमिशन लिया, तो इसकी एग्ज़ाम कभी भी होंगी उसकी एग्ज़ाम हो जाएंगी। ठीक है, इसकी एग्ज़ाम हो जाएंगी। सपोज करो, सपोज कीजिए इसकी एग्ज़ाम दिसंबर में हो गई, इसकी एग्ज़ाम दिसंबर 2022 में हो गई। ठीक है, इसका रिजल्ट आ गया अप्रैल 2023 में। ठीक है, और आपने जुलाई 2022 में प्रमोटिव फॉर्म फिल नहीं किया। प्रमोटिव फॉर्म that means जुलाई 2022 में आपने फाइनल ईयर में फाइनल ईयर में एडमिशन नहीं लिया। तो फाइनल ईयर में एडमिशन नहीं लिया तो आपके फाइनल ईयर का जो एग्ज़ाम जो है, असाइनमेंट जो है, वो आप कब सबमिट करवाओगे? रिजल्ट आने के बाद। रिजल्ट मान लो आपका फरवरी में आया, अप्रैल में आया, मार्च में आया, कभी भी आया, उसके बाद यदि आपका एडमिशन ओपन नहीं हो रहा है तो आप कब एडमिशन ओपन नहीं हो रहा है तो आप एडमिशन कब लेंगे? एडमिशन आप सपोज कीजिए नेक्स्ट आपका जुलाई 2023 में एडमिशन लेते हैं या फिर जनवरी या जुलाई 2023 में एडमिशन लेते हैं, तो आपकी जो एग्ज़ाम होगी जनवरी में लेंगे तो आपकी एग्ज़ाम दिसंबर 2023 में या फिर 24 तक होगी। और जुलाई 2023 में एडमिशन लेंगे तो जुलाई 2024 तक आपका जो है परीक्षा होंगी। तो ये जो आपका टाइम यहाँ पे गया है, एक साल का यहाँ पे जो आपका टाइम यहाँ पे लगा है, ये टाइम आपका वेस्ट हो गया। यदि हम चर्चा करें, आप प्रमोटिव फॉर्म फिल करते हैं, आप नेक्स्ट ईयर में आप प्रवेश लेते हैं, प्रमोटिव फॉर्म आप फिल करते हैं, जुलाई 2021 में जो है आपने एडमिशन लिया फर्स्ट टाइम, इसकी एग्ज़ाम कभी भी होंगी, वो यूनिवर्सिटी का वर्क है, एग्ज़ाम हो जाएंगी। सपोज करो दिसंबर 2022 में इसका एग्ज़ाम हुआ, रिजल्ट आ गया, असाइनमेंट जमा हो गए, सपोज कीजिए असाइनमेंट जमा हो गए, अभी हुए नहीं है, सपोज कीजिए असाइनमेंट हो गए, तो ये आपका प्रीवियस ईयर का जो है वो प्रोसेस कंप्लीट हो गया। आपने अब जुलाई 2022 में जुलाई 2022 में प्रमोटिव फॉर्म फिल कर दिया, तो इसकी एग्ज़ाम नेक्स्ट ईयर लग जाएंगी। नेक्स्ट ईयर कब लग जाएंगी? मोस्टली जून 2023 में लग जाएंगी। रिजल्ट आ जाएगा इसका, असाइनमेंट टाइम से सबमिट हो जाएंगी और आपकी फाइनल ईयर कंप्लीट हो जाएगी। ठीक है, कब तक हो जाएगी एक एस्टिमेट तरीका यदि हम माने तो इसका रिजल्ट असाइनमेंट जमा हो जाएंगे, रिजल्ट मोस्टली मान लो कि जून 2023 में एग्ज़ाम हो गए तो इसका रिजल्ट जो है सितंबर तक इसका रिजल्ट आ जाएगा। तो सितंबर 2023 तक आपके एग्ज़ाम कंप्लीट हो गए, फाइनल ईयर के भी और प्रीवियस ईयर के भी। और यदि आपने नहीं लिया, अब फाइनल ईयर में एडमिशन नहीं लिया, तो जुलाई 2024 तक आप कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ आप डिफरेंस देखिए कितने का डिफरेंस होगा। ये वन ईयर का डिफरेंस तो जब बताया है कि टाइम से यदि सब कुछ होता है, यदि टाइम से नहीं होता तो यहाँ पे लगभग आपको जो है 1.5 ईयर का जो है टाइम आपको एक्स्ट्रा आपको यहाँ पे लग जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा। ठीक है, थर्ड इम्पोर्टेंट बात यदि हम चर्चा करें कि यदि आप सोच रहे हैं कि हमारी फ़ीस बच जाएगी, फॉर्म सबमिट नहीं करते हैं, प्रीवियस ईयर का रिजल्ट आएगा, उसके बाद हम देखेंगे पास हो रहे नहीं हो रहे, फाइनल ईयर में फिर एडमिशन ले लेंगे। तो एक इम्पोर्टेंट जो बात है कि आप M A M S C mathematics यदि आप कर रहे हो, एम ए मैथमेटिक्स कर रहे हो या फिर एम एस सी मैथमेटिक्स कर रहे हो, तो आप अपने प्रोग्राम को मैक्सिमम चार साल तक आप कंप्लीट कर सकते हो। मैक्सिमम चार साल तक आप कंप्लीट कर सकते हो। आपने जुलाई 2021 में एडमिशन लिया तो आप अपनी एमएससी जुलाई 2025 तक आप कंप्लीट कर सकते हो। जुलाई 2025 तक हर सिक्स मंथ में आप एग्ज़ाम दे सकते हो।
और यदि आप प्रमोटिव फॉर्म फिल नहीं करोगे तो आपको ये बेनिफिट कहाँ मिलेगा, कम आपको चांस मिलेंगे। यदि आपको जो है जुलाई सेशन के एग्ज़ाम जो है आपके हो गए, तो आप यदि जुलाई सेशन के एग्ज़ाम हो गए, यदि आपका रिजल्ट अच्छा नहीं रहा, फेल वगैरह हो गए, एनसी लग गया, तो आप दिसंबर जनवरी सेशन के जो एग्ज़ाम जो होते हैं उनके साथ भी आप बैठ सकते हो। तो सिक्स मंथ में आप इजीली एग्ज़ाम दे सकते हो। तो आपको जो मिनिमम जो ड्यूरेशन जो है टू ईयर और मैक्सिमम जो ड्यूरेशन है फोर ईयर में आप एमएससी कंप्लीट कर सकते हो। तो इस कारण यदि हम संक्षिप्त रूप में यदि हम आपको कहें तो टाइम से आपको प्रमोटिव फॉर्म फिल करना चाहिए ताकि आपको जो है क्रम से आपको सब कुछ चलता रहे, एग्ज़ाम आपके होते रहेंगे। देखिए अब यदि आपको जुलाई 2021 में आपके प्रीवियस ईयर के एडमिशन वो आपने लिया और रिजल्ट वगैरह आ गया और रिजल्ट में आप जो है एनसी लग गया, फेल हो गया, एक queries हमारे पास इस प्रकार से आई थी। और जुलाई 2022 में जो है आपने फाइनल ईयर में एडमिशन ले लिया, तो प्रीवियस ईयर का जिस पेपर में आपके बैक लगा है या फिर सारे पेपर में बैक लगा है या फिर एक पेपर में बैक लगा है, उस एक पेपर का और इस पेपर का भी आप साथ साथ एग्ज़ाम दे सकते हो, दोनों का साथ साथ आप एग्ज़ाम दे सकते हो। तो संक्षिप्त रूप में यदि हम कहें तो आपको यदि आपका एडमिशन जुलाई 2021 का है तो आपको एट प्रेजेंट 17 अगस्त से पहले आपको जुलाई 2022 में आपका जो एडमिशन जो है फाइनल ईयर में आप नेक्स्ट ईयर में आप ले सकते हो। इसके लिए आपको प्रमोटिव फॉर्म फिल कर देना चाहिए। और एग्ज़ाम से संबंधित जो अपडेट्स, जो न्यूज़ जो होती हैं, स्टडी मटेरियल जो होता है, उसके लिए FUTURE FIRST CLASSES को यूट्यूब एंड Telegram Channel पे ज़रूर ज्वाइन कर लेना। Telegram Channel का जो नेम जो है वो FUTURE FIRST CLASSES के नाम से है, आपको पता होगा। एंड सबसे इम्पोर्टेंट, अपनी जो स्टडी है उसको कंटिन्यू करते रहिए, पढ़ते रहिए। क्रैश कोर्स की सहायता से अच्छे नंबर जो हैं आप ले सकते हो। FUTURE FIRST CLASSES के नाम से जो है एप्लीकेशन है, तो क्रैश कोर्स भी आप ले सकते हो। एंड अन्य प्रकार की यदि आपकी कोई भी queries है तो कमेंट करके निश्चित रूप से आप पूछ सकते हो, निश्चित रूप से आपका जो कमेंट जो है उसका रिप्लाई किया जाएगा। एंड ये सेशन यदि आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for enjoying study life with FUTURE FIRST CLASSES. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।